epathshala 5.0 दिनांक 12 अगस्त में आप सभी का स्वागत है। दिन है गुरुवार। कक्षा एक के लिए दूरदर्शन पर कोई कार्यक्रम प्रसारित नहीं होगा, कक्षा दो के लिए भी यही है और किसी भी कक्षा में एक्चुअली आज दूरदर्शन पर कोई कार्यक्रम प्रसारित नहीं होगा। epathshala गतिविधि में कक्षा एक और दो के लिए सेम है। गणित में एक से नौ तक उल्टी गिनती करना और दूसरा है क्रम में संख्याओं को व्यवस्थित करना। लर्निंग आउटकम होगा, बच्चे एक से नौ तक की संख्या पहचानते हैं और उल्टी गिनती करता, करना जानते हैं। संख्या को घटते क्रम में लिख सकते हैं और संख्या को पहचान कर सही क्रम में लगा लेते हैं। वी लर्न इंग्लिश में एपिसोड 66 शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वीडियो का लिंक ग्रुप पर भेजा। कविता के माध्यम से एक से नौ तक की संख्या को घटते क्रम में बताया। पेपर के छोटे टुकड़े बनाकर एक से नौ तक संख्या को लिखा और उन टुकड़ों को मिक्स करके अव्यवस्थित कर दिया। फिर बच्चों से उन्हें क्रम में लगाने को कहा। होमवर्क में बच्चे गिनती को याद करेंगे और उसका ऑडियो क्लिप ग्रुप पर भेजेंगे। आगामी कार्य योजना में स्टापू का खेल, एक से दस तक की संख्या को सीखने के लिए स्टापू का खेल की कार्य योजना तैयार करेंगे। शिक्षक का स्वाकलन है, बच्चे रुचि लेकर गतिविधि में भाग ले रहे हैं। कक्षा तीन व चार के लिए भी दूरदर्शन पर कोई कार्यक्रम नहीं है। epathshala गतिविधि में गणित में दो अंकों का घटाव, इसका लर्निंग आउटकम होगा, बच्चे दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना जानते हैं। एपिसोड 66 डब्ल्यू एल ई में शिक्षण गतिविधि में वीडियो का लिंक ग्रुप पर भेजा, उदाहरण के साथ घटाव समझाया, मोहल्ला पाठशाला संचालन किया, इकाई दहाई समझाकर घटाव समझाया। जैसे उदाहरण दिया हमने 25 में से 14, तो 25 में इकाई पर 5 है और दहाई पर 2 है, ये भी लिखा। और उसके बाद जो उत्तर आया वहाँ भी इकाई दहाई लिखकर उदाहरण दिया। रीड अलोंग ऐप पर रीडिंग करवाई, होमवर्क में घटाव वाले सवाल हल करने के लिए दिए और ग्रुप पर होमवर्क भेजने के लिए कहा और उनसे कहा कि रीड अलोंग ऐप पर प्रैक्टिस करनी है रीडिंग की। आगामी कार्य योजना में हिंदी के सरल वाक्यों को पढ़ाने के लिए वर्कशीट तैयार करना। शिक्षक का स्वाकलन है, कुछ बच्चों को कठिनाई हो रही है। कक्षा पाँच में 12 अगस्त दिन बृहस्पतिवार या गुरुवार epathshala सामग्री में गणित में दो अंकों की संख्या का गुणा करने की सबसे आसान विधि। इसका लर्निंग आउटकम है, बच्चे दो अंक की संख्या को पढ़कर गुणा कर लेते हैं। डब्ल्यू एल ई में एपिसोड 66 और दूरदर्शन पर आज कोई प्रसारण नहीं होगा किसी भी एपिसोड का। शिक्षण गतिविधि में वीडियो दिखाया, दो अंक की संख्याओं को पढ़वाया, तत्पश्चात उदाहरण के साथ गुणा बताया, कुछ प्रश्न हल करने के लिए दिए, प्रेरणा साथी की मदद ली, रीड अलोंग ऐप पर रीडिंग करवाई, गुणा के उदाहरण का वीडियो ग्रुप पर भेजा। होमवर्क में सवाल हल करने के लिए दिए और हल करके वीडियो बनाकर या उसका जो फोटो है वो खींचकर ग्रुप पर भेजें, बच्चों से कहा। आगामी कार्य योजना में चित्र वर्णन की कार्य योजना तैयार करना, क्रियान्वयन के पश्चात शिक्षक का स्व आकलन है कि कुछ बच्चों को गुणा करने में कठिनाई हो रही है, उनके साथ और मेहनत करनी होगी। कक्षा छः में भी दूरदर्शन पर कोई कार्यक्रम प्रसारित नहीं होगा। epathshala गतिविधि में विज्ञान में आज जीव जगत का पाठ पढ़ाना है और लर्निंग आउटकम होगा इसका। सजीवों के लक्षण पहचानते हैं, बच्चे सजीव तथा निर्जीव में अंतर कर पाते हैं। एपिसोड 66 शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में बच्चों को दीक्षा ऐप पर वीडियो दिखाई जाएगी, सजीवों के लक्षण उदाहरण उदाहरण देकर समझाया जाएगा। बच्चे स्वयं और टीचर भी सजीवों का उदाहरण है तो आसानी से समझाया जा सकता है। साथ ही निर्जीव वस्तुओं के उदाहरण जो आसपास के वातावरण में उपस्थित होंगे उन वस्तुओं को दिखाकर निर्जीव वस्तुओं के बारे में समझाया और दोनों में अंतर बताया कि सजीव और निर्जीव में क्या अंतर होता है। होमवर्क में बच्चे दीक्षा ऐप पर दिए गए प्रश्न करेंगे, दूसरा सजीव व निर्जीव वस्तुओं में अंतर लिखेंगे। आगामी कार्य योजना में इंग्लिश के lesson six celebrating independence day की कार्य योजना तैयार करेंगे। वैसे भी अभी पंद्रह अगस्त आने वाला है तो इंडिपेंडेंस डे का सेलिब्रेशन भी होना है, अमृत महोत्सव है, तो वो तो हमको डेली ही अभी तैयारी करनी है। और प्रेरणा साथी को लिंक भेजेंगे। शिक्षक स्व आकलन है, बच्चे उत्साहपूर्वक पाठ पर ध्यान दे रहे हैं। कक्षा सात में भी कार्यक्रम प्रसारित नहीं होगा दूरदर्शन पर। epathshala में विज्ञान में भौतिक व रासायनिक परिवर्तन लर्निंग आउटकम है, बच्चे भौतिक व रासायनिक परिवर्तनों को उदाहरण के माध्यम से समझेंगे और भौतिक व रासायनिक परिवर्तन में अंतर कर पाएंगे। एपिसोड 66 डब्ल्यू एल ई में शिक्षण अधिगम में प्रक्रिया में बच्चों को दीक्षा ऐप पर वीडियो दिखाना, पाठशाला मोहल्ला पाठशाला व प्रेरणा साथी की मदद से रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन को उदाहरण के माध्यम से समझाना, कुछ टीएलएम जैसे रबर बैंड को खींचकर दिखाना, हम अपना टिफ़िन में रखा हुआ खाना भी बता सकते हैं जो कि रासायनिक परिवर्तन को प्रदर्शित कर रहा है, माचिस की तीली जलाकर दिखा सकते हैं। भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतर समझाया जा सकता है। होमवर्क है, बच्चे भौतिक व रासायनिक परिवर्तन के दस दस उदाहरण लिखकर लाएंगे। आगामी कार्य योजना में अंग्रेजी में lesson six a good citizen की कार्य योजना तैयार करना। शिक्षक का स्व आकलन है, बच्चे गतिविधि के माध्यम से पढ़ने में रुचि ले रहे हैं। और कक्षा आठ में भी दूरदर्शन पर कोई कार्यक्रम नहीं आज प्रसारित होगा। epathshala गति में विज्ञान में कोशिका से अंगतंत्र तक लर्निंग आउटकम होगा, बच्चे कोशिका को जानते हैं, कोशिका की संरचना व कार्य जानते हैं, एक कोशिका व बहुकोशिक जीव के बारे में जानते हैं और उनमें अंतर कर पाएंगे। एपिसोड 66, एक्चुअली ये 66 होगा, गलती 67 लिख गया है डब्ल्यू एल ई में। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में दीक्षा ऐप पर वीडियो दिखाना, चार्ट की सहायता से कोशिका, पादप व जंतु कोशिका की रचना समझाना। कोशिका की उपस्थिति के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं, एक कोशिकीय व बहुकोशिकीय, दोनों में अंतर समझाना। होमवर्क में बच्चे कोशिका का चित्र बनाएंगे, जंतु व पादप कोशिका में अंतर बताएंगे और एक कोशिकीय व बहुकोशिकीय जीव में अंतर लिखेंगे और ये सब उन्हें ग्रुप पर भी भेजना है।
आगामी कार्य योजना में लेसन सिक्स औसम असम के लिए कार्य योजना तैयार करना, शिक्षक का स्व आकलन। बच्चों को शब्द बोलने में कठिनाई हो रही है क्योंकि बायोलॉजी के शब्द हैं, थोड़ा उनको कठिनाई हो रही थी। तो ये था आज का daily diary का वर्क। आप भी अपनी डायरी में नोट कर लीजिए। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.